नमस्कार दोस्तों, china ने लॉन्च कर दिया है 435 किलोमीटर लंबा bullet train in Tibet. यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, Tibet gets first bullet train links Lhasa to border with India. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे कि इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है कहां पर, किस प्रकार से यहां पर china ने इसको बिल्ड किया है। और आपको पता होना चाहिए कि काफी ऊंचाई है, सी लेवल से अगर आप देखोगे तो काफी ऊंचाई पर है, उसके बावजूद भी यहां पर bullet train बिल्ड करना अपने आप में काफी बड़ी बात हो जाती है। तो यहां पर इसको अरुणाचल border तक लाने की कोशिश की जा रही है। तो यहां पर china का मकसद क्या है, क्या क्या सोचकर china इसको अरुणाचल border तक लाने की कोशिश कर रहा है। और जाहिर सी बात है कि भारत की तरफ से ऐसा तो है नहीं कि यहां पर हम सो रहे होंगे, यहां पर भी हमें कई सारी चीजें करने की आवश्यकता है। तो भारत किस प्रकार के स्ट्रैटेजिक मूव चल रहा है इन सभी चीजों को काउंटर करने के लिए, वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम इस वीडियो में देखेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, china ने फ्राइडे को ही अनवील किया कि पहला electrified, fully electrified bullet train जो है उसको जो Tibet का ऑटोनोमस रीजन है वहां पर लॉन्च किया गया है। ये किसको किससे कनेक्ट करेगा ये पहले आप समझिए मैप के माध्यम से। आपको पता है Tibet की जो कैपिटल है lhasa, उसको ये कनेक्ट करेगा। वहां पर एक प्रीफेक्चर है निंगची प्रीफेक्चर। मैं आपको अच्छे से मैप में दिखाता हूं। जैसा कि आप देख पाओगे ये भारत की बाउंड्री है और ये Tibet के साथ जुड़ती है। और यहां पर china के भी बहुत सारे जो प्रो, जो प्रोविंसेस हैं वो आपको देखने को ऊपर मिल रहे होंगे, जैसे कि शिनजियांग प्रोविंस काफी न्यूज में रहता है, जो हमारा पूरा जम्मू कश्मीर लद्दाख वाला border है आपको इधर से ही देखने को मिलेगा। और इसके अलावा यहां पर एक और प्रोविंस आप देख सकते हो किंघाई। मैं आपको सब कुछ बताऊंगा ये किस तरह से लिंक्ड है Tibet के साथ। और यहां पर सिचुआन प्रोविंस आपने सुना होगा, यूनान प्रोविंस हो गया। तो ये चार प्रोविंस है china के जो कि Tibet के साथ जुड़ते हैं। और यहां पर अगर आप देखोगे Tibet के अंदर ये जो मिडिल वाला आप देख पा रहे होंगे ये है lhasa. तो lhasa को यहां पर कनेक्ट किया जा रहा है निंगची से। निंगची आप क्लियरली देख सकते हो कि अरुणाचल जो border है उसके साथ ये ज्वाइन करता है। तो ध्यान रखिएगा कि Tibet के अंदर आपको प्रीफेक्चर्स देखने को मिलेंगे, टोटल सेवन इन नंबर। आप यहां पर काउंट भी कर सकते हो, one two three four five six, यहां पर सिक्स हो गया और ये हो गया आपका सेवन। तो टोटल सेवन प्रीफेक्चर्स जैसा कि आप देख पा रहे हो। तो यहां पर ये जो lhasa है, जो इसकी कैपिटल है Tibet की, उसको यहां पर निंगची से कनेक्ट किया जा रहा है। यहां पर आप प्रॉपर मैप में भी इधर से देख पाओगे lhasa से इसको निंगची से, और निंगची आपका काफी क्लोज है अरुणाचल border के साथ, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और ये जो पूरी जर्नी है इसको करीब 435 किलोमीटर लॉन्ग कॉरिडोर जो है बताया जा रहा है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा कि यहां पर इसको जस्ट इनॉग्रेट किया है कुछ दिन पहले, जब यहां पर फर्स्ट ऑफ जुलाई को जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ china है वो सेलिब्रेट करने वाला है सेंटेनरी। सेंटेनरी मतलब होता है जो हंड्रेड एनिवर्सरी होती है। तो communist party of China form किया गया था 1921 में और इसका अब 100 साल होने जा रहा है। तो उसी के उपलक्ष्य में जस्ट पहले यहां पर इसको इनॉग्रेट कर दिया गया है। फर्दर अगर हम इसकी बात करें तो यहां पर 90% percent of the track is 3000 metres above sea level. आप जस्ट इमेजिन कर सकते हो कि above 3000 metre above sea level पर इसके 90% परसेंट ऑफ द ट्रैक आपको देखने को मिलेगा। करीब 47 टनल्स हैं और 120 ब्रिजेस हैं। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज इसमें ध्यान रखने वाली है कि ये तो एक जस्ट पार्ट है, आप इसको ये मत समझिए कि जस्ट 435 किलोमीटर का इन्होंने बिल्ड कर दिया है, ये एक बहुत बड़े गेम प्लान का हिस्सा है। मैं आपको बताता हूं, यहां पर एक रेलवे प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है, sichuan-tibet railway, sichuan-tibet railway. जैसा कि आप इस मैप में देख पाओगे, ये तो आपका Tibet वाला एरिया हो गया और यहां पर ये प्रोविंस आप देख पा रहे होंगे सिचुआन। तो इस प्रोविंस को Tibet के साथ प्रॉपर कनेक्ट किया जा रहा है। अभी तो क्या है, यहां पर जस्ट Tibet के अंदर ही इसको बिल्ड किया गया है ये bullet train को। आगे क्या होगा कि यहां पर जो सिचुआन में अगर आप देखोगे तो चेंगडू है, इसकी कैपिटल है चेंगडू, ठीक है, चेंगडू इसकी कैपिटल है। चेंगडू से इसको भेजा जा रहा है यान। यान इनफैक्ट चेंगडू से यान जो है आपका ऑलरेडी बिल्ट हो चुका है 2018 में। अब यान से फर्दर इसको कनेक्ट किया जाएगा निंगची के साथ। यहां पर जैसा कि आप फिर से मैं आपको दिखाता हूं, देखिए यहां से इस साइड आपको सिचुआन देखने को मिलेगा, इसका जो china का प्रोविंस है वो फिर एंटर करेगा चेंगडू में। चेंगडू में एंटर करने के बाद यहां पर आपका निंगची आएगा और ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ये वाला कनेक्ट हो गया। तो इस तरह से ये पूरा एक प्रॉपर प्लान बनाया जा रहा है china के द्वारा इन सभी को कनेक्ट करने के लिए। मैं आपको बता दूं कि Tibet ऑटोनॉमस रीजन में ये पहला इलेक्ट्रीफाइड रेलवे जैसा मैंने बताया, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये पहला रेलवे है, ये सेकेंड रेलवे आप लिंक कह सकते हो। इनफैक्ट यहां पर ऑलरेडी ये जो क्विंगहाई प्रोविंस है, ये वाला जो प्रोविंस है, इसको lhasa के साथ ऑलरेडी कनेक्ट किया हुआ है Tibet के साथ, लेकिन वो bullet train नहीं है। ये वाला जो कनेक्ट किया गया है Tibet के अंदर, यहां पर ये bullet train है आप कह सकते हो। अब ये china को मदद कैसे करेगा, पहला क्वेश्चन यहां पर यह आता है। तो देखिए ये 160 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से ये ट्रेन चलेगी वहां पर बताया जा रहा है, और करीब जो डिस्टेंस है उसको 5 घंटे से रिड्यूस करके 3.5 घंटे ऐसा भी कहा जा रहा है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताता हूं, जो वहां के प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, उनके द्वारा जो बयान आया है, उन्होंने ये कहा, जो ऑफिशियल्स हैं उनको डायरेक्ट किया था नवंबर लास्ट ईयर में, बताया जा रहा है कि जो कंस्ट्रक्शन है इस पूरे रेलवे प्रोजेक्ट का, इसको जल्दी से एक्सपेडाइट किया जाए। इसका मेन कारण यह है कि जो नया रेलवे लाइन होगा वो एक काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकेगा china के लिए स्पेशली, क्योंकि जो भी वहां पर border इंटरेस्ट है, स्टेबिलिटी है, उसको उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ऐसा china कहता है कि हम इसको बिल्ड कर रहे हैं। साथ ही साथ यहां पर कई सारे जो डायरेक्टर हैं रिसर्च डिपार्टमेंट वगैरह के, उनका यह कहना है कि अगर कोई भी क्राइसिस जैसा सिनेरियो हो जाता है तो china अपने जो ट्रूप्स हैं, जो स्ट्रैटेजिक मटेरियल्स हैं, उसको मेनलैंड china से डाइवर्ट करके काफी आसानी से Tibet के अंदर ला सके। इसके लिए ये पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है। तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या भारत को इससे चिंता होनी चाहिए? बिल्कुल चिंता होनी चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। हमारे border पर आखिर लाने का मेन मकसद क्या होगा उनका, इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर वो बना रहे हैं लगातार, इसका मेन मकसद क्या है? china अपनी तरफ से कह रहा है कि वो Tibet के अंदर इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहता है, लेकिन जो स्ट्रैटेजिक थिंकर्स हैं भारत के अंदर, उनको यहां पर डेफिनेटली काफी ज्यादा डाउट है। उनका कहीं ना कहीं संदेश यह है कि यहां पर जो ट्रूप्स हैं, मिलिट्री हैं, अपने इक्विपमेंट्स को जल्दी से रैपिडली वो भारत के border तक ला सके, इसके लिए वो बनाने की कोशिश कर रहा है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि जितने भी रोड हैं, रेल लाइंस हैं, ये ऑलरेडी Tibet के बाकी कई हिस्से में आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल चुंबी वैली अगर आप देखो, वहां पर ऑलरेडी रेल रोड बनाने की कोशिश की जा रही है, ऑलरेडी रेल जो है आपको वहां पर देखने को मिलेगा। चुंबी वैली कहां पर है, जैसा कि यहां पर आप देख सकते हो जो सिक्किम वाला पार्ट है वहां पर आपको देखने को मिलेगा। डोकलाम आपको याद होगा, जो डोकलाम का पूरा इशू हुआ था, भूटान, सिक्किम, इन सारे, तो ये वाला जो वैली आप देखते हो ना, ये आपका चुंबी वैली कहलाता है। तो यहां पर ऑलरेडी china अपने रेड रोड रेल लिंक जो है वो स्टैब्लिश लगातार बड़े स्तर पर कर रहा है। और जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ये जो अभी bullet train लॉन्च किया गया है वो आपका अरुणाचल border तक आ रहा है। तो क्लियरली देखने को मिल रहा है कि china इस तरह की चीजें करने में लगा हुआ है। तो भारत क्या कर रहा है, क्वेश्चन ये आता है कि भारत की तरफ से जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं वो क्या है। देखिए, भारत ये कर रहा है कि अपने मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने की कोशिश कर रहा है। इस पूरे border या फिर आसपास के रीजन में अगर आप देखोगे तो उसके थ्रेट को न्यूट्रलाइज किया जा सके। जो भी china करने की कोशिश कर रहा है उसके थ्रेट को हम कैसे न्यूट्रलाइज कम कर सकते हैं, ऐसी कोशिश की जा रही है बाय बिल्डिंग मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, जो वहां पर एयर बेसेस आपको मिलेंगे, जैसे हाशीमारा हो गया, चबुआ हो गया, तेजपुर हो गया, वहां पर सुखोई थ्री थर्टी एम के आई जो है वो ऑलरेडी जो है मूव किया जा चुका है। इसके अलावा अननोन स्पॉट पर ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल्स लग, लगाए जा चुके हैं। अब एग्जैक्टली पता नहीं है लोकेशन वगैरह कहाँ है, लेकिन हाँ ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल जो है वहां पर वहां पर डिप्लॉय किए जा चुके हैं। इसके अलावा अब रिसेंटली जो रफाल स्क्वाड्रन है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। करीब पांच इस तरह के जेट्स ऑलरेडी जो हाशिम हाशिमारा है वहां पर डिप्लॉय किया गया है और बाकी के थर्टीन प्लेन्स, क्योंकि एक स्क्वाड्रन में आपको पता है एटीन होते हैं, तो पांच किया जा चुका है। अगले साल तक थर्टीन और प्लेन्स इसके अंदर कर दिए जाएंगे। तो बेसिकली अगर आप इसको ध्यान से समझिए तो इंडियन स्ट्रैटेजिक थिंकर्स का कहीं ना कहीं यह सोचना है कि जो पाकिस्तान लिबरेशन आर्मी है वो कई प्रकार के ब्रिजेस बना रही है, कई प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर बना रही है, ताकि मेनलैंड china से वो अरुणाचल border तक या फिर पूरे भारत के border तक चीजों को जल्दी ला सके। ये भारत की तरफ से चिंता की बात है। लेकिन china की तरफ से वो लोग ये सोच रहे हैं कि अगर हम इतनी सारे ब्रिजेस और ये सारी चीजें बना रहे हैं और भारत अपनी तरफ से ये मिसाइल्स हो गया, इस तरह के फाइटर जेट्स हो गया, उसको डिप्लॉय कर रहा है, तो इससे उनको डर ये है कि हम काफी आसानी से उनके ब्रिजेस को ब्रेक कर पाएंगे। अगर सपोज bullet train जाना है और बीच में हमने ब्रिज को ही ब्रेक कर दिया, उसको उसको यहां पर डिस्ट्रॉय कर दिया, तो जाहिर सी बात है वो नहीं आ पाएगा यहां तक। तो china की तरफ से, वहां की तरफ से भी चिंता की उनको वो लग रहा है कि भारत अपनी तरफ इस तरह की चीजें डिप्लॉय कर रहा है। तो दोनों तरफ से ये पूरा जो जियोपॉलिटिक्स है वो आपको देखने को मिलेगा। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट है इसका, ये bullet train लॉन्च करने का, वो आपको यहां पर समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम Tibet की बात कर रहे हैं तो Tibet से रिलेटेड ही यहां पर दो स्टेटमेंट मैंने दिया है, इसको ध्यान से पढ़िए और बताइए कौन सा आंसर करेक्ट होगा। इसका जो सही उत्तर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेफिनेटली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना चाहिए या फिर हमारे study I Q dot com पर भी जा सकते हैं, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.